नमस्कार, मैं हूँ मेघा सिंह और आप सभी का स्वागत है SPN9news में। अभी की सबसे बड़ी खबर आजम खान को लेकर आ रही है। दरअसल आजम खान को इलाहाबाद हाई कोर्ट से जमानत मिल चुकी है, लेकिन अब भी वो जेल से बाहर नहीं आ सकते। लेकिन ऐसा इसलिए क्योंकि कुछ दिन पहले ही उनके खिलाफ जो है एक और मुकदमा दर्ज हो चुका है, जिसकी वजह से उन्हें जमानत तो मिली है लेकिन वो जेल से बाहर नहीं आएंगे। इसी बीच लगातार सियासत जो है UP में गरमाई हुई है। एक तरफ samajwadi party यही कोशिश कर रही है कि किसी भी तरह आजम खान को मना बुझाकर पार्टी के अंदर रखा जाए, वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस की तरफ से भी देखा जा रहा है पूरी कोशिश की जा रही है कि आजम खान को कांग्रेस अपनी पार्टी में ले ले। चलिए इन सभी मुद्दों पर आज बातचीत करेंगे और हमारे साथ मौजूद है बेहद ही खास मेहमान दीपक। दीपक, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले तो दीपक, यहाँ पर आजम खान को लेकर जो खबरें आ रही है, उन्हें जमानत मिल चुकी है लेकिन फिर भी जो है वो जेल से बाहर नहीं आ रहे हैं।
धन्यवाद।
यहाँ पर इलाहाबाद कोर्ट की तरफ से तो उन्हें जमानत मिल गई, लेकिन उन पर मुकदमे जो है अट्ठासी मुकदमे उन पर दर्ज है, जिनमें से तकरीबन सारे उन्हें जमानत मिल गई है लगभग मुकदमों में, लेकिन फिर भी देखा जा रहा है उन्हें जेल से निकलने में अभी भी परेशानी हो रही है। लगातार जो है UP सरकार यही कोशिश कर रही है कि किसी भी तरह से आजम खान को जेल के अंदर ही रखा जाए। तो क्या लगता है इस पर किस तरह की राजनीति करने की कोशिश हो रही है?
अगर आप देखें तो करीब अट्ठासी मामले दर्ज थे, सत्तासी मामलों पर राहत है, लेकिन तीन दिन पहले जो एक मुकदमा दर्ज था उसी की वजह से भी जेल की सलाखों के पीछे है और सारी राजनीति सियासत इन्हीं पर है। हर कोई इस इंतजार में है कि कब आजम खान जेल की सलाखों के बाहर आए, उनके खिलाफ, उनके साथ या उनके खिलाफ बैठकर रणनीति बनाई जाए। अगर आजम के खिलाफ होती है रणनीति तो सपा को नुकसान होगा और अगर आजम के साथ होती है रणनीति तो इस पर कौन कौन से पार्टी फायदा उठाएगी। यहाँ पर शिवपाल भी यहाँ पर बयान देते नजर आए थे, जेल की सलाखों के पीछे मुलाकात भी हुई थी। akhilesh yadav खुलकर इन पर बातचीत करने से कतराते नजर आ रहे हैं और बीजेपी की भी रणनीति होगी कि आजम खान को पूरी तरीके से सपा पार्टी से तोड़ दिया जाए। दो हज़ार चौबीस में लोकसभा चुनाव है तो उन बातों को ध्यान में रखकर आजम खान निशाना बनाया जा रहा है ताकि मुस्लिम जो वोट बैंक है उसको पूरी तरीके से सपा पार्टी से तोड़ दिया जाए। क्योंकि जब सपा पार्टी के मुखिया यानी कि akhilesh yadav आजम खान के यहाँ पर बचाव में नहीं उतर पा रहे और एक जो आंदोलन के नाम से पार्टी जानी जाती है उनके खिलाफ कोई आंदोलन नहीं हुआ, तो मुसलमानों को क्या यहाँ पर राहत मिलेगी, कैसे वो यहाँ पर अपने आप को सुरक्षित माने। योगी सरकार में वैसी कई बयान सामने आए थे कि यहाँ पर मुस्लिम सुरक्षित नहीं है, कभी भी दंगे फसाद भगवाधारी यहाँ पर हमला कर सकते हैं, लेकिन आजम खान एक ऐसे नेता थे जो उनको राहत देते थे क्योंकि उनका साथ मिलता था akhilesh yadav से। लेकिन akhilesh yadav जब आजम खान को जेल की सलाखों के पीछे बाहर नहीं ला पा रहे और ऐसे एक एक मुकदमे उन पर अभी भी यहाँ पर रह जाते हैं, तो कैसे वो केंद्र सरकार से यहाँ टक्कर लेते दिखाई देंगे, कैसे आजम खान को बाहर ला पाएंगे। दो साल लंबा वक्त होता है, विधानसभा चुनाव थे, उनकी बहुत जरूरत थी रणनीति में, राजनीति की और मैदानी जंग में उनको उतारना चाहिए था, लेकिन जेल की सलाखों के पीछे थे। पूरी कोशिश यहाँ पर हर कोई कर रहा था कि आजम खान इन पार्टी का हाथ थाम ले, लेकिन शिवपाल ने सपा पार्टी के साथ उनको बांधे रखा, चुनाव वहां पर लड़ा और जीते भी जेल की सलाखों के पीछे से। लेकिन अब आजम खान जेल की सलाखों के पीछे कब आते हैं ये देखना दिलचस्प होगा। लेकिन अभी भी akhilesh yadav खुलकर राजनीति करने से कतराते नजर आ रहे हैं आजम खान पर। लेकिन अगर akhilesh yadav राजनीति नहीं करेंगे तो इसका फायदा विपक्ष उठाएंगे, जिसमें कांग्रेस है। कांग्रेस लोकसभा चुनाव से पहले आजम खान को साथ लाना चाहती है। कांग्रेस अगर शुरुआत से देखें तो मुस्लिम वोट बैंक को बहुत मजबूत करके चली, लेकिन बीजेपी आई, उन्होंने अपना, अपना एक अलग ही हिंदू संगठन और अलग ही यहाँ पर रणनीति करके यहाँ पर लोगों को अपनी तरफ खींचा, उसका फायदा मिल रहा है। केंद्र सरकार भी उन्हीं की है, UP में भी सरकार उन्हीं की है। तो आजम खान जैसे मुस्लिम चेहरे के बड़े नेता अगर कांग्रेस का हाथ थामते हैं या बीजेपी अपनी रणनीतियों में कामयाब रहती है और सपा और आजम खान को अलग कर देती है, तो आजम खान क्या अपनी खुद की पार्टी का गठन करेंगे या कांग्रेस या बीजेपी का रुख करेंगे?
जी बिल्कुल, यहाँ पर सवाल यही खड़े होते हैं कि आजम खान जेल से बाहर निकलने के बाद आखिर क्या एक्शन लेंगे, क्योंकि यहाँ लगातार खबरें आ रही, जिस तरह से नेताओं का तांता लगा हुआ था सीतापुर जेल के बाहर, देखने को यही लग रहा था कि हर पार्टी चाहती है कि आजम खान उनके पार्टी में आकर शामिल हो जाए। यहाँ पर ओवैसी की पार्टी की तरफ से इस तरह के बयान आते हैं कि आजम खान को लेकर वो चाहते हैं कि वो भी ओवैसी की पार्टी में शामिल हो। वहीं दूसरी तरफ शिवपाल सिंह यादव जिस तरह से मिलने जाते हैं और यहाँ पर कांग्रेस के नेता जिस तरह से मिलने जाते हैं, तो यहाँ पर खबरें तो अभी कांग्रेस को लेकर तेज है, क्योंकि बीजेपी में आजम खान नहीं जाएंगे ये बात सभी को पता है। यहाँ पर बीजेपी और आजम खान के बीच 36 का आंकड़ा चलता है, तो यहाँ पर विकल्पों की कमी नहीं है आजम खान के पास। लेकिन ये जो इंतजार हो रहा है उनके जेल से निकलने का, ये इंतजार खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। इससे पहले भी खबरें यही आई थी कि हो सकता है इस बार की ईद आजम खान जो है जेल से बाहर अपने रामपुर, अपने शहर, अपने घर में मना सके, लेकिन वो भी दिखाई देता हुआ नजर नहीं आया। UP सरकार ने ऐन मौके पर मुकदमे के लिए एक और तारीख मांग ली, जिस वजह से उनकी जमानत टल गई और अब देखा जा रहा है कि उन्हें बाकी केसों में जमानत मिल चुकी है, लेकिन एक और केस उन पर लाद दिया जाता है। तो कहीं ना कहीं आजम खान को जेल के अंदर जानबूझकर रखने की कोशिश की जा रही है। वहीं दूसरी तरफ मैं सपा पार्टी की बात करूं तो सपा पार्टी akhilesh yadav कह तो रहे हैं कि वो आजम खान के साथ है, लेकिन उनके खिलाफ मुहिम जो है वो छेड़ते हुए नजर नहीं आ रहे, उनके समर्थन में आवाज उठाते हुए नजर नहीं आ रहे। तो इस वजह से कहीं ना कहीं आजम खान नाराज है। तो अब आजम खान देखिए जेल से तो बाहर आएंगे आजम खान, ये तो अब, अ, साफ हो चुका है। जिस तरह से उन्हें एक एक करके जमानत मिल रही है, आज न कल जेल से बाहर तो आजम खान आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पर दीपक जेल से बाहर आते ही उन्हें क्या लगता है आपको, कांग्रेस का हाथ थाम सकते हैं आजम खान?
जी इसमें जी लेकिन सबसे पहली बात आप ये देखिए कि सपा को मतलब साथ छोड़ने के उनके पास रीजन काफी सारे हैं। दो सालों का लंबा वक्त बहुत लंबा होता है। दो ईद उन्होंने जेल की सलाखों के पीछे मनाई, जब जब उन्होंने उम्मीद करी सपा पार्टी कुछ करेगी, उनकी मदद करेगी, जबकि आजम खान उनके लिए तब खड़े रहे वो जब अपने आप से लड़ रहे थे। इतने सारे मुकदमे उन पर दर्ज थे, जेल की सलाखों के पीछे थे, लेकिन चुनाव जिता कर दिया अपनी सीट से और जितने भी बड़े मुस्लिम नेता थे उनको पूरा सहयोग करा, लेकिन आजम खान को सहयोग सपा पार्टी से नहीं मिला। तो उनके पास पार्टी छोड़ने के अलावा कोई और रास्ता नहीं दिख रहा है। शिवपाल भी इसी में अपने आप को इंक्लूड करते नजर आए कि एक सौ ग्यारह विधायकों में से मेरी भी एक गिनती होती है और आजम खान भी इसी मामले पर काफी कुछ, जब जेल के सलाखों के बाहर आएंगे तो बयानबाजी होगी। और आजम खान के जितने भी मीडिया प्रवक्ता थे उनके बयान साफ तौर पर सपा पार्टी के खिलाफ थे। कोई एक बयान आप गिना दीजिए जो सपा पार्टी के साथ था कि सपा पार्टी ने भले उनकी मदद ना की हो लेकिन हम उनके साथ हैं, कोई भी बयान नहीं था।
आजम खान के पास सपा पार्टी छोड़ने के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं बचता, लेकिन इतने वरिष्ठ नेता हैं जिनका सहयोग बहुत तगड़ा है, कई मुस्लिम नेता इनके पीछे पीछे चल देंगे, लेकिन देखने वाली बात यही है कि आजम खान किसके पास जाएंगे। क्या उस कांग्रेस के पास जाएंगे जो पहले से ही मुस्लिम वोट बैंक को हर राज्य में, ना सिर्फ UP या फिर दिल्ली में, हर राज्य में मुस्लिम वोट बैंक को मजबूत करके चलती आई है। गांधी समय से जब से देखा जाए, जब से देश आजाद हुआ है, वो सबको लेकर साथ चलती है, उनकी रणनीति किसी एक को लेकर नहीं होती। लेकिन बीजेपी में अगर देखा जाए तो जो मुस्लिम वोट बैंक है, मुस्लिम समुदाय है, अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं करे, वो भी ऐसे समय पर जहां पर अजान वर्सेस हनुमान चालीसा को लेकर विवाद हो रहे हैं, लाउड स्पीकर को लेकर विवाद हो रहे हैं, ऐसे में आजम खान इन सब बातों पर बड़े मुद्दे उठा सकते हैं। तो आजम खान का जेल की सलाखों के पीछे बाहर आना बहुत इंपॉर्टेंट है। जो तीन दिन पहले मुकदमा दर्ज हुआ है वो कैसे सोल्व होगा, बस वही एक मुकदमा है। उसके बाद जो UP की राजनीति सियासत है लोकसभा चुनाव से पहले बहुत बदलने वाली है, ये बात तय है, और सिर्फ और सिर्फ उसके मुख्य वजह आजम खान रहेंगे।
जी बिल्कुल, यहाँ पर आजम खान जो है UP की राजनीति में एक तहलका लेकर आ सकते हैं। यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि आजम खान से का जेल से बाहर निकलने का इंतजार सिर्फ आजम खान ही नहीं बल्कि बहुत सारे लोग कर रहे हैं, बहुत सारी पार्टियां कर रही है। और अब देखना दिलचस्प होगा कि जब आजम खान जेल से बाहर निकलते हैं तब UP की राजनीति में क्या तहलका मचता है, क्योंकि यहाँ पर सपा पार्टी के ऊपर खतरा मंडरा रहा है। जिस तरह से आजम खान ने अपनी मंशा साफ कर दी, यहाँ पर बाकी नेताओं से आजम खान मिलते हैं लेकिन जब सपा पार्टी के नेता जाते हैं तो उनसे मिलने से साफ तौर पर आजम खान इनकार कर देते हैं। तो यहाँ पर आजम खान ने अपनी तरफ से ये बात तो क्लियर कर दी है कि जब भी जेल से बाहर आएंगे वो सपा पार्टी के साथ तो जुड़ने वाले नहीं है, लेकिन अब वो किसके साथ जुड़ेंगे ये बहुत बड़ा सवाल खड़ा होता है, क्योंकि आजम खान जो है बड़े नेता है मुस्लिम पार्टी के। यहाँ पर मुस्लिम समुदाय की बात करूं तो यहाँ पर रामपुर से देखा गया कि वो जेल में रहते हुए भी उन्हें भारी समर्थन मिला है। तो अगर आजम खान जाते हैं तो मुस्लिम वोट बैंक अपने साथ लेकर जाएंगे। बिल्कुल सही कहा आपने दीपक। और अब देखना दिलचस्प होगा कि आजम खान को आखिर रिहाई कब मिलती है, कब वो जेल से बाहर आते हैं, क्योंकि आज जो फैसला आया है हाई कोर्ट का, इससे तो ये साफ हो चुका है कि आजम खान अब वो दिन दूर नहीं है कि जेल से बाहर आएंगे, लेकिन वो तारीख कब की होगी ये देखने वाली बात होगी। और जब वो तारीख सामने आएगी उसके बाद UP की सियासत में क्या भूचाल आएगा वो भी देखने वाली बात होगी। लेकिन सवाल यहाँ पर एक ही है कि आजम खान क्या कांग्रेस ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आजम खान और कांग्रेस को लेकर काफी सारे जो है सवाल उठ रहे हैं। चलिए इन सभी खबरों पर हमारी नजर रहेगी। दीपक हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया और हम अपने तमाम दर्शकों से भी धन्यवाद करते हैं हमारा ये प्रोग्राम देखने के लिए। आज के लिए बस इतना ही, आगे की खबरों के लिए देखते रहिए SPN9NEWS। धन्यवाद।